नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हुए हैं बड़ी अपडेट के साथ लाखों कर्मचारी और पेंशन भोगियों की पेंशन को लेकर। जी हाँ दोस्तों, जो आपका पेंस, पुरानी पेंशन बहाली को लेकर क्या कुछ इसमें फैसला है, वही हम आपको इस वीडियो के माध्यम से डिटेल से बताएँगे। तो जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल पर फ़र्स्ट टाइम विज़िट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ और पेंशनर से संबंधित हो जाती है, उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुँच के। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सरकार कुछ कर्मचारियों को, यानी कि जो हमारे केंद्रीय कर्मचारी को न्यू पेंशन स्कीम, यानी कि एनपीएस से ओपीएस में ला सकती है और इन कर्मचारियों में वे लोग शामिल होंगे जिनकी भर्ती के लिए विज्ञापन इकतीस दिसंबर 2003 को या फिर उससे पहले जारी किए गए थे। इसकी सुगबुहाट सुप्रीम कोर्ट का एक आदेश आने के बाद शुरू हुई है। पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग से मांगी गई है राय। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने राज्य राज्य मंत्री डॉक्टर भगवत कराड़ ने राज्यसभा में कहा है कि पेंशन और जो पेंशन भोगी कल्याण विभाग को केंद्र सरकार के कर्मचारियों को रिटायरमेंट बेनिफिट से संबंधित मामले में जो समन्वय के लिए पॉलिसी तैयार करने का काम सौंपा गया है। विभाग ने इस मामले में जल्द फैसला लेने का आग्रह भी किया गया है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि राज्य मंत्री से पूछा गया कि क्या डीओपीटी एंड जो पीडब्ल्यू ने केंद्र सरकार के उन कर्मचारियों को एनपीएस से बाहर करने के लिए वित्तीय सेवा विभाग के विचार मांगे हैं, जिनकी भर्ती के विज्ञापन 31 दिसंबर 2003 को या फिर उससे पहले जारी किए गए थे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट और दूसरे हाई कोर्ट के विभिन्न फैसलों के मद्देनजर रखते हुए ऐसे कर्मचारी को पुरानी पेंशन योजना के तहत कवर करने की बात आई है। उनसे यह भी पूछा गया कि क्या डीएफएस ने उपयुक्त अधिकारियों को एनपीएस के दायरे से बाहर करने की सिफारिश की है। दोस्तों, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दें कि पहले भी जो संसद में सवाल उठा था, संसद के जो शीतकालीन सत्र में यह सवाल दोबारा आया है कि पहले कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय में राज्य मंत्री और प्रधानमंत्री कार्यालय में डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा कि इस मुद्दे पर कानून मंत्रालय से राय मांगी गई है। जवाब आने के बाद फैसला लिया गया है। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने कहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट ने उन कर्मचारियों के हक में फैसला दिया है जिन्हें उन्होंने 1 जनवरी 2004 से पहले सरकारी सेवा के विज्ञापन पर अप्लाई किया और उनकी नियुक्ति हुई है, लेकिन उन्हें एनपीएस में शामिल किया गया था। ओपीएस देने का फैसला आने के बाद सरकार ने कानून मंत्रालय से राय मांगी और उन्होंने बताया कि डीएफएस पेंशन और पेंशन भोगी कल्याण विभाग उन कर्मचारियों को एनपीएस के दायरे से बाहर करने के संबंध में सही फैसला ले सकता है।
दोस्तों, ये थी आज के हमारे लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगे। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा अपने जितने फ्रेंड्स हैं उनके साथ शेयर ज़रूर करें। मिलेंगे ऐसी बड़ी अपडेट के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को हमारी ओर से जय हिंद, जय जवान, जय किसान।